Morning students, आज हम निवंद करेंगे ये chapter number 31 है और pay number 178 तो बचो निवंद करनी से पहले हमें ये जानना जुरूरी है कि निवंद क्या होता है और निवंद लिखते समय हमें किन बातों का दियान रखना चाहिए तो ये सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ ठीक है निवंद का क्या अर्थ है अच्छी तरह से बंदा हुआ किस से बंदा हुआ नियोमों से निवंद गद्य सहायती की एक महत्तरपुरन बिद्या है तो बचो निवंद लिखते समय हमें किन बातों का दियान रखना चाहिए निवंद के विशे के बारे में पूरी हमें जानकारी होनी चाहिए हमारी बाशा सरल सुबोत तथा परवापशली होनी चाहिए बाशा विशे के अनुरूप होनी चाहिए निवंद की हमारी जो शुरुआत है वो अच्छी होनी चाहिए निवंद के अंतिम अनुशेद में बिशे का निचोड प्रस्तुत किया जाना चाहिए। तो बच्चों निवंद के मुखे तीन बाव होते हैं। सबसे पहले हम जो अरम शुरू में लिखते हैं। जिसको हम प्रस्तावना भी कहते हैं। उसके हम नीचे मिडल पार्ट जो हमारा मत्यवाग होता है। उसमें हम विस्तार से लिखते हैं। जा अपने पॉइंट्स बना कर भी लिखते हैं। उपस्द सबसे अंतमें जिसको सार भी कहते हैं, निचोड भी कहते हैं। अरंब में हम क्या करते हैं, विशे का परिचे दिया जाता है, इसका अकर्षक होना अवश्य होता है, मद्यवाग में हम विस्तार से लिखते हैं, जा हम विशे से समंदित बिंदूं को, पॉइंट्स को बना कर लिखते हैं, उपसार अंत में विशे का निचोर प्रस्तुत किय लाता है तो बच्चो यह समझने के लिए था यह आपके इस लेबस में नहीं है यह समझने के लिए था कुछ बच्ची अपने मन से लिखते हैं जब वो लिखेंगे तो इन बातों का दियान रखेंगे तो वो अपने मन से भी अच्छा ऐसे बना सकते हैं तो बच्चो आजो प बारा नहीं जो भावों से बहती जिसमें रसदार नहीं, हिर्दे नहीं बैपत्तर है जिसमें सब देश का प्यान है, पता इसका क्या आर्थ हुआ बच्छों, कहते हैं, जिस मनुष के हिर्दे में अपने देश के प्रती प्यार नहीं है, अपने देश के प्रती अच्छे बा नहीं है तो बैक कठोर दिल वाला है समयगे तो हमारा बारत देश महान है ये तो आपको पता ही है ना बच्चो ये सुन्दर भी है ये हमारी मातर भूमी है जहां पे हमने जनम लिया हुआ है इस देश में बहुत से महापुर्शों ने जनम लिया है ये देश दर्ति का या कुद्रत या नितने रूपों में खिलती है किसी ने इस धर्ती के लिए सही कहा है कि दुनिया में कहीं सवर्ग है तो बैह है भारत इसका उधारन क्या है हमारा कश्मीर कितना सुन्दर है इस देश का नाम भारत पतापी राजा भरत के नाम पर पड़ा है भारत का देश है संसार में इसकी अधिक भीनता कहीं नहीं मिलती जितनी भारत में यहां की जलबाजू लोगों का रहन सेहन खान पान सभी में भी भीनता है मिन अलग है इनी बीवताओं के कारण जी अधबुत कहलाता है इसका क्या मतलब हुआ बच्चो कि सभी स्टेर्स के लोग वहां की जलबाजू लोगों का रहन सेहन खान पन अलग है लेकिन अनेकता होते हुए भी मेरे बारत में एकता है उतना ही इतना ही नहीं सभी प्रकार के प्राकृतिक संदर्य और भैबब से संपन हमारा देश सब संसार का सबसे बड़ा जंतंतर भी है तो बच्चो ये जान की द्रिश्टी से सब भी समान है हिंदी इस देश की रास्टर बाशा है यो लगवर संपूर में पूरे देश में बोली जाती है गंगा जमना सतनुल ब्यास रावी कृष्णा गुदावियां आदी नदियां इसे हराबरा बनाती है ये बूमी संतों और महात्माओं की बूमी भी ये है राम और कृष्ण की जनम बूमी है इस बूमी पर कृष्ण ने अर्जुन को करम करने की प्रेना दी थी भारत ने ही संसार को बगवान बुद्ध के रों में अहिंसा शान्ती का पाठ पढ़ाया इस देश में अहिंसा त्याग और प्रोपका त्याग होता बलिदान देना प्रोपका दूसरों का बला करने वाला पर बल दिया है कि दूसरों की बलाई पर जोर दिया जाता है इसकी संस्कृति जो है वो अत्यन प्राचीन है ये प्राचीन काल से इसकी संस्कृति चली आ रही है बारत एक विकास शील देश है ये तो आपको पता ही ह बचो क्रोडों बारतियों इसे उनत्मिन प्रोग्रस और खुशहाल बनाने में लगे हुए हैं पर तेक भारती हम सब इस पर घरब करते हैं तो हमारा देश शांती में विश्वास रखता है तथा साथ ही साथ नी शैस्त्री करन का भी पक्षपाती है सरब जन सब लोग हिता है इसके हित के लिए और सरब जन सब लोग सुखा है इसके सुख की बावनाम में हम भारती विश्वास रखते हैं सदय में सदा इश्वर से हम यही प्राथना करते हैं कि देश का गोरो बढ़ाने में शांती बनाए रखने में हम भारती सदा प्रजयतनशी रहे तो बचो यह कापी पे नहीं लिखना है इसको आपने तीन चार बार पढ़ना है फिर अपनी शब्दों में बनाने की कोशिच करनी है कुछ बचे नहीं बना सकते हैं तो वो फिर यहीं से लर्ण करेंगे कापी पे लिखने की जुरूरत नहीं है धन्यवाद